नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, RO-ARO 2016 की परीक्षा फिर फंस सकती है, कारण क्या है और परीक्षा पर संकट के बादल क्यों छाए हैं, इस बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो पूरा देखिएगा जिससे पूरी जानकारी आपको मिल सके। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, RO-ARO 2016 की जो परीक्षा है एक बार हो चुकी है और होने के बाद पूरी की पूरी परीक्षा को निरस्त किया गया है। कारण आप सबको जानकारी होगी इसके बारे में, अगर नहीं है तो मैं शॉर्टकट में आपको इतना बता दूं कि पेपर लीक की शिकायत मिली थी और इसके बाद इस पर केस हुआ था, जांच हुई थी, तो आयोग ने देखा कि काफ़ी लेट हो रहा है, इसलिए परीक्षा को कैंसिल कर दिया था। दोबारा यह परीक्षा करवाई जा रही है। हालांकि बीच में 2017 की परीक्षा हो चुकी है, उसका इंटरव्यू होकर रिजल्ट भी निकल चुका है। ठीक है, 2016 की परीक्षा अभी भी फंसी हुई है। इसकी तारीख दी गई थी 3 मई की डेट दी गई थी, कोरोना के चक्कर में परीक्षा नहीं हो पाई। फिर इसकी डेट दी गई थी तेरह की, तेरह सितंबर की, जो कि एक हफ्ता और आगे बढ़ा दी गई। अब फिर चांस इसका है कि ये परीक्षा आगे फिर स्थगित हो सकती है। तो इसमें इसके दो रीज़न है, दो मुख्य रीज़न है, क्योंकि सोशल मीडिया पे काफ़ी तेज़ी से इस चीज़ की चर्चा है कि इसमें जो पहला कारण है कि इसमें इन्होंने निगेटिव मार्किंग रख दिया है। तो निगेटिव मार्किंग जो रखा है, तो निगेटिव मार्किंग से क्या होगा कि जब नोटिफिकेशन जारी किया गया था 2016 में, उस समय आयोग की परीक्षाओं में निगेटिव मार्किंग नहीं होती थी। और दूसरा रीज़न है कि अभी जो है मुख्य परीक्षा में 13 गुना अभ्यर्थियों को लिया जाता है, पहले ज़्यादा लिया जाता था। तो छात्र इन दो चीज़ों से परेशान हैं और वो कह रहे हैं कि ये दोनों रूल हटाने चाहिए, जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था उसी नोटिफिकेशन के बेस पे परीक्षा करवानी चाहिए। अब देखिए, जो भर्तियां होती हैं उसको फंसाने में कहीं ना कहीं जो भर्ती कराने वाली एजेंसी होती है उसका भी रोल होता है। अब उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को ये दो नए रूल लगाने की कोई ज़रूरत नहीं थी, उस रूल पर ही जब परीक्षा पुरानी है तो उसी रूल पे इस परीक्षा को करवाया जा सकता था, लेकिन नहीं, नए रूल लगाकर भर्ती को फंसाने का चांस खुद आयोग ने दे दिया है। दूसरी बात, छात्र, कुछ छात्र जो है कोर्ट जाने का प्रोग्राम बना रहे हैं कि इस मैटर को लेकर कोर्ट में जाएंगे। तो भाई कोर्ट में जाएंगे तो नुकसान किसका है? भर्ती फंस जाएगी, 4 6 7 8 9 10 महीने तक आप लड़ते रहिए कोर्ट में, डेट पर डेट मिलती जाएगी। बाकी परीक्षाओं की जैसे डेट पर डेट मिल रही है, परीक्षा को हो जाने दीजिए, यही सबसे अच्छी बात है। क्योंकि देखिए यहाँ पे अगर निगेटिव मार्किंग उन्होंने कर भी दिया है तो ये तो सभी के लिए है ना। परीक्षा फिर से नए सिरे से हो रही है, जितने भी छात्र परीक्षा में बैठेंगे, कंपटीशन बहुत कम है, मैं बता रहा हूँ आपको। एक तो काफ़ी कम छात्र पहले परीक्षा में बैठे थे और 2016 के बाद 2020 में 4 साल में देखिए आज 2018 का भी रिजल्ट आ गया पीसीएस का।
इसी में के कुछ छात्र उसमें भी चयनित हो गए होंगे और इस बीच में इतने रिजल्ट आए हैं चार साल में, सभी छात्र इधर उधर चले गए होंगे, बहुत कम छात्र परीक्षा में बैठेंगे। तो आप लोग परेशान मत होइए, निगेटिव मार्किंग तो सभी के लिए होगी और तेरह गुना जो लेंगे ये मुख्य परीक्षा में वो भी सभी के लिए है। तो एक नए सिरे से है और आयोग के पास एक पॉइंट होगा, आप इसको नकार नहीं सकते। परीक्षा शुरू होने से पहले ये रूल्स सभी को बताए गए और परीक्षा नए सिरे से हो रही है तो ये रूल लगाए भी जा सकते हैं। कोर्ट में आप इसको चैलेंज कर सकते हैं, वो बात दूसरी है, लेकिन आयोग भी अपना पॉइंट रख सकता है, इसलिए परीक्षा हो जाने में ही सबकी भलाई है। खैर जो भी होगा देखते हैं आगे दो चार दिनों में आगे क्या होने वाला है। जैसे भी अपडेट होगी आपको समय पर अवगत करा दिया जाएगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर वीडियो पसंद आया हो, डिसलाइक कीजिएगा अगर वीडियो पसंद ना आया हो, और पसंद आया होगा तो ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने मित्रों के साथ। दोस्तों मैं अपने वीडियो में आपको डिसलाइक करने के बारे में भी बोलता हूँ, कोई डिसलाइक करने के बारे में नहीं बोलता। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो बिल्कुल आप इसको डिसलाइक कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।